हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं शकील और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Tailor Buddy में। दोस्तों आज का जो वीडियो है स्पेशल आपकी डिमांड पर होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे इस टॉपिक के ऊपर कि इस वीडियो को बनाइए। उसमें से एक कमेंट है गोपाल घटोले जी का। उन्होंने कहा है कि सर हमारी मोटर जो है उसको ज़ोर से प्रेस करना पड़ता है, प्लीज़ रिप्लाई। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है मोटर के ऊपर होने वाला है। जब भी हम मोटर से मशीन चलाते हैं, Sewing Machine Motor लगाकर, तो उसमें कभी-कभी क्या होता है कि जो हम एक्सीलेटर होता है मोटर का, तो उसको ज़ोर से प्रेस करना पड़ता है। तो ये ऐसा क्यों होता है, इसका कारण क्या है और इसके उपाय भी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर मोटर का जो रेगुलेटर होता है उसको निकाल लिया है। अब हम इसमें देखेंगे कि किस प्रॉब्लम की वजह से हमारा ये जो प्रेस करना पड़ता है ज़ोर से, किस वजह से होता है वो देखेंगे। सबसे पहले आपको ये प्लग निकाल लेना है रेगुलेटर के, और उसके बाद ये चारों भी यहाँ पर स्क्रू होते हैं, स्क्रू को निकाल कर अलग कर देना है। मैंने निकाल लिए हैं। अब इसके बाद मैं इसका ढक्कन खोल देता हूँ और यहाँ पर आपको मैं अच्छे से समझा दूँगा कि किस वजह से इसकी प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, जब हम ये इसको दबाते हैं पेडल को, देखिए इस तरह से हम दबाते हैं, तो यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर तीन पत्तियाँ हैं। जब भी हम पेडल को प्रेस कर रहे हैं, ये देखिए, तो ये तीनों जो पत्तियाँ आपस में मिल रही हैं। इससे इससे क्या होता है कि जब भी ये तीनों पत्तियाँ मिलती हैं, टच करती हैं, तो ये हमारी जो मोटर है वो चलने लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए दोनों जो पत्तियाँ हैं इस साइड की, मैं इस तरह से करके दिखा देता हूँ आपको, क्लियर दिख जाएगा। ये देखिए मैंने पेडल को दबा दिया है और यहाँ पर ये दोनों जो पत्तियाँ दिख रही हैं वो टच हो रही है। जो लास्ट की जो लास्ट वाली जो पत्ती है वहाँ पर आप देख सकते हैं, तो मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, यहाँ पर जो है गैप दिख रहा है। जब हम इसको प्रेस कर रहे हैं ज़ोर से, तभी इसको ये दूसरी पट्टी टच कर रही है। तो इसको ठीक करने के लिए आपको जो है यहाँ पर ये पत्ती जो दिख रही है इसको इस तरह से टेढ़ा कर देना है। ये देखिए यहाँ पर आप चाहे तो इस तरह से स्क्रू ड्राइवर रखकर इसको टेढ़ा कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि जब आप हल्का सा भी अगर पैडल को ये देखिए दबा देंगे तो ये टच हो जाएगी और आपकी जो मोटर है वो आराम से घूमने लग जाएगी। और इसके जो दूसरे जो कारण होते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसके जो वायर हो लगे हुए हैं, आप यहाँ पर भी इसको एक बार चेक करके देख लें कि यहाँ से तो लूज़ नहीं हुआ है। ज़्यादातर प्रॉब्लम तो पत्तियों में होती है। और इसको करने से पहले आप एक बात ध्यान रखें कि प्लग को निकाल लें, आपको शॉक भी लग सकता है। ये देखिए यहाँ पर इस तरह से अगर आपकी पत्ती अगर टूटी हुई है तो बहुत ही आसानी से आप इसको यहाँ पर जो नट दिख रहे हैं इसको आप बहुत ही आसानी से खोलकर इसको पत्ती को बिठा सकते हैं। पत्ती जो है आपको बाज़ार में कहीं भी आराम से पाँच रुपये में मिल जाएगी।
तो दोस्तों अगर आपकी भी कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप इस इस वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि आपकी क्या प्रॉब्लम है। अगर हम चाहें तो उसके ऊपर आपको एक ही वीडियो बनाकर दे देंगे। तो दोस्तों ये था आज के वीडियो, तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ आया होगा।
दोस्तों वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।